Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेटेड वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, आप सभी के लिए हम टाइम से एक अपडेट देते रहते हैं, ऑफिशियल अपडेट आपको यहाँ पर देते रहते हैं। तो फिर से एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेटेड वीडियो के साथ आ चुके हैं। तो आज की जो वीडियो होने वाली है उसमें जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी वो मिलेंगी staffnurse की वैकेंसी रहेगी, फार्मासिस्ट की आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो देखने को मिल रही है। साथ ही साथ यहाँ पर एम जो एमओ की वैकेंसी, मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है वो भी दी गई है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये नर्स और फार्मासिस्ट की पोस्ट आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई गई है, ठीक है। सौ प्लस आपकी यहाँ पर जो पोस्ट है वैकेंसी की वो रहने वाली है। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है वो इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर जरूर शेयर कर दे। वैकेंसीज के बारे में यहाँ पर जो कंप्लीटली जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ, ठीक है। तो जो वीडियो होने वाली है आपकी वो रहेगी OMC, ठीक है। यहाँ पर जो वैकेंसी है OMC staffnurse की वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है, जिसके अंदर अलग अलग पोस्ट दी गई है। पोस्ट के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, जूनियर इंजीनियरिंग, जूनियर नर्स की पोस्ट है, फार्मासिस्ट की पोस्ट है, इलेक्ट्रिशियन पोस्ट है, एमओ पोस्ट आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई गई है, ठीक है। वैकेंसीज की अगर यहाँ डिस्कस करें तो सौ आपकी पोस्ट रहने वाली है, यानी कि सौ प्लस काफ़ी अच्छी पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। कैटेगरी आपकी गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। मोड ऑफ द एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लें तो mode of the application form आपका क्या रहने वाला है, ऑनलाइन रहेगा, यानी कि ऑनलाइन मोड रहेगा आपका। डायरेक्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो क्या रहने वाली है तो मैं आप सभी को बता दूं, सत्रह नवंबर से स्टार्टिंग हो चुकी थी, मैंने एक अपडेट आपको पहले ही दी थी। और लास्ट डेट इसके अंदर रहने वाली है आठ दिसंबर, ठीक है। तो आठ दिसंबर तक आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ज़रूर से आप अप्लाई कर दें। आठ दिसंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को आप ज़रूर से अप्लाई करें, ठीक है। सैलरी के बारे में अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लें तो सैलरी आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये तक आपकी यहाँ पर जो सैलरी है वो हो सकती है, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लें तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है O M C L T D dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इसी ऑफिशियल वेबसाइट से जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके अप्लाई होंगे और एकदम ऑनलाइन मोड आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट मैंने बता ही दी है कि लास्ट डेट आपकी आठ दिसंबर होने वाली है। आठ दिसंबर बारह बजे तक आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं पोस्ट के बारे में। यहाँ पर देख लीजिए अलग अलग कैटेगरी के अंदर आपको जो पोस्ट है वो दी गई है, general, A B C, S C, S T, यानी कि अलग अलग पोस्ट यहाँ पर डिवाइडेशंस करके यहाँ पर देख लीजिए ये नर्स की पोस्ट आपको दी गई है, ठीक है। इसके नीचे आपको यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की पोस्ट है वो अवेलेबल कराई गई है। इस प्रकार से जो टोटल पोस्ट रहने वाली है वो आपकी सौ पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये पोस्ट का डिवाइडेशन था अलग अलग कैटेगरीज के अंदर। और अब बात करें अब थोड़ा एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है वो देख लीजिए, जनरल कैटेगरी की एप्लीकेशन फ़ीस आपको पाँच सौ रुपये देखने को मिल जाएगी, इनकी पाँच सौ रुपये आपका जो जनरल कैटेगरी का होने वाला है। उसके बाद देख लेते हैं S C, S T, P W D, O M C department की अगर मैं एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो नील, यानी कि आपकी जीरो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर रहने वाली है S C, S T, P W D category की, क्योंकि सिर्फ और जनरल कैटेगरी वालों कैंडिडेट है उनको ही ये एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपको देनी पड़ेगी, ठीक है।
उसके बाद इसमें एलिजिबल जो क्राइटेरिया है उसके बारे में यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए, इसमें जो फार्मासिस्ट वाले कैंडिडेट है उनके लिए ट्वेल्थ साइंस होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी चीज़ डिप्लोमा इन द फार्मेसी, यानी कि फार्मेसी का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। तो वही कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। डिग्री या डिप्लोमा जिनके पास फार्मेसी का है वो फार्मासिस्ट की वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। बात करें हैं नर्स के बारे में तो ट्वेल्थ साइंस होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी चीज़ डिप्लोमा इन द नर्सिंग या डिग्री इन द नर्सिंग, यानी कि जो जी एन एम कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं, बी एस सी कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट बी एस सी कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज के बारे में कंप्लीटली जानकारी दे दी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ बता दूँ, आपके पास क्या होना चाहिए, उड़ीसा का आपके पास नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ओ एन सी, इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर ध्यान रखें। ओ एन सी नर्सिंग काउंसिल आपके पास होनी चाहिए, वही कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा, जिससे ऐसे अपडेट वीडियो हम आपके पास टाइम से लाते रहेंगे। Thank you so much, जय हिंद।